आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन है हमारे पास, how are a mule and a hinny produced, are they fertile और sterile? मतलब जो mule और hinny है वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं और ये फर्टाइल हैं या sterile हैं, ठीक है, हमें ये बताना है। तो जो mule और hinny है ये क्या है, ये इंटरब्रीडिंग, इंटरब्रीडिंग का हमारे पास रिजल्ट है, ठीक है। तो जो mule है उसमें क्या होता है, ये किसके क्रॉस से बना है, जब एक मेल डोंकी, मेल डोंकी का क्रॉस हम किससे करवाते हैं, फीमेल हॉर्स से करवाते हैं, फीमेल हॉर्स, तो हमें क्या मिलता है, हमें एक sterile, मतलब वो आगे रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती, आगे एक जनरेशन जो है ऑफस्प्रिंग है वो प्रोड्यूस नहीं कर सकती। हमें क्या मिलता है, इन दोनों के क्रॉस से mule मिलता है, ठीक है। और mule हमारे पास कैसा होता है, sterile होता है। और जब हम क्या करते हैं, ये भी जो hinny है वो भी इंटरब्रीडिंग का ही हमारा एग्जाम्पल है। इंटरब्रीडिंग क्या होगा, दो ऐसी, ऐसी ब्रीडिंग कराना जिसमें जो दो स्पीशीज है वो अलग-अलग है, ठीक है। ब्रीडिंग जनरली किस में होती है, एक स्पीशीज में होती है, ठीक है, एक स्पीशीज के मेल और फीमेल में होगी। पर अगर हम अलग स्पीशीज के मेल या फीमेल में ब्रीडिंग कराते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, इंटरब्रीडिंग कहते हैं, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो हमारा फीमेल डोंकी है, फीमेल डोंकी की ब्रीडिंग हम किससे कराते हैं, मेल हॉर्स से कराते हैं। तो हमें एक sterile, sterile हमें मिलती है ऑफस्प्रिंग या sterile जनरेशन मिलती है, उसका हमने क्या नाम निकाला है, hinny नाम निकाला है। ये भी कैसी होती है हमारी, sterile होती है, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।